आयुवेदिक और घरेलो उपाय के चर्चा सत्र में आपका स्वागत है आज का पहला प्रस्ण है कि इस नायू की दुर्बलता को दूर करने के लिए या उन से रच्छा करने के लिए आयुवेदिक और घरेलो को उपाय बताई है सबसे पहला उपाय है कि प्रतिकिन सुबह एक किलास गुनगुने दूद में आधा चमच हल्दी पाउंटर मिलाकर सिवन किया जाए और ऐसा टीज से पैथालिस दिन तक नियमित किया जाए तो इस नायू की दुर्बलता से सम्बंदित रोगी को लाग में सर्था है और दूसरा उपाय है प्रतिकिन सुबह पांच ग्राम अस्वगंदा चोड़ पांच ग्राम सतावरी चोड़ और पांच ग्राम मुसली चोड़ एक गिलास गुनगुने दूर के भीतर मिला लिया जाए और उनका नियमित तीज से पैतालिस दिनों तक सेवन किया जाए इससे भी इस नायू की दुर्बलता दूर हो सकती है दोनों में से किसी एक उपाय को करें और उपाय को करने से पूर्व अनुभवी नाड़ी वैले से परामस अवस्यलें परहेज और सावधानियों से संबंदित चर्चा करें और उनका कठोड़ता से पालन करें प्रति दिन सुभ योग और ध्यान का अग्यास करें और जीवन में जो आवश्यक परिवर्तन है दिन चर्या में जो आवश्यक परिवर्तन है उनके प्रती जागरूप रहे आप कि इस नायू दुर्बलता दूर हो यही मेरी इस्वर से प्राथना हरी हो